आजकल हर कोई अपने घरों के लिए बड़ी खिड़कियाँ बनवाना पसंद करता है। फिर चाहे खिड़की बड़ी हो या फिर छोटी हो, पर उसकी सिक्योरिटी भी उतनी ज़रूरी होती है। और वहीं पर काम में आती है ये लोहे की ग्रिल। ये जो लोहे की खिड़की होती है, इसे बनवाने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है, इसके बारे में हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं। इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि अगर आप चार बाय चार की खिड़की बनाते हो, चार बाय पाँच की खिड़की बनाते हो या फिर पाँच बाय पाँच की खिड़की बनाते हो तो इन खिड़कियों को बनाने के लिए आपको कितना खर्च आएगा। और जब भी आप इन लोहे की ग्रिल को बनाते हो तो आपको कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीजों की तरफ ध्यान देना चाहिए, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आपका पहला सवाल यह आया होगा कि हमें इस लोहे की ग्रिल को कब लगवाना चाहिए। तो दोस्तों, इसका सही समय तब होता है जब आपके घर का ब्रिक वर्क कंप्लीट हो जाता है और आप प्लास्टर स्टार्ट करने वाले हो, तो उससे पहले आपको इन लोहे की ग्रिल को लगवा लेना है। और जब भी आप इन लोहे की ग्रिल को फिक्स करने वाले हो तो आपको बाहरी वॉल से कम से कम एक इंच का ऑफसेट छोड़ना है और उसके बाद जाकर आपको इसे फिक्स करना है। डायरेक्टली वॉल के फेस टू फेस इसे फिक्स नहीं करना है। और जब भी आप इन विंडो ग्रिल को बनाने वाले हो तो आपके वेल्डर से यह जरूर कहिए कि कम से कम इस विंडो को चार होल पास होने चाहिए और अगर आपकी विंडो ग्रिल बड़ी है तो आपको कम से कम छह होल पास के तरफ जाना चाहिए, जिससे कि आपकी विंडो ग्रिल दीवार से मजबूती के साथ चिपकी रहे। और जैसा कि आप जानते हो, विंडो ग्रिल बनाने के लिए अलग अलग डिजाइन का इस्तेमाल किया जाता है, साथ में अलग अलग शेप के बार जो है वो ग्रिल बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि राउंड बार या फिर स्क्वायर बार, इनका इस्तेमाल किया जाता है। साथ में ये जो बार होते हैं इनका साइज 10 एम एम से लेकर 12 एम एम तक हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ये चीज जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि जब भी आप विंडो ग्रिल बनवाते हैं तो 10 एम एम से छोटा बार आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उसके बाद अगर आपको ज्यादा सेफ्टी चाहिए तो आप 12 एम एम की तरफ जा सकते हो और उससे भी ज्यादा सेफ्टी चाहिए ऐसे समय में थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा खर्च करने के बाद आप जो है ब्राइट बार का इस्तेमाल कर सकते हो, पर इनका जो कॉस्ट होता है वो 10 से लेकर 12 रुपए ज्यादा होता है प्रति किलो के हिसाब से। और जब भी आपका विंडो ग्रिल कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको उसे अच्छे और ब्रांडेड कंपनी का प्राइमर जरूर देना चाहिए, क्योंकि होता यही कि जब हम विंडो को फिक्स करते हैं तो वहां पर हम पानी मारते हैं या फिर प्लास्टर के कुछ दाग छूट जाते हैं, ऐसे समय में आपकी ग्रिल जो है उसमें जल्दी करोजन लग सकता है। तो इससे बचने के लिए आपको प्राइमर जरूर देना चाहिए। तो इन चीजों को जानने के बाद अब बारी आती है विंडो ग्रिल के कॉस्ट की। तो ये जो विंडो ग्रिल है इसे बनाने का जो कॉस्ट है वो मेनली दो से तीन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। सबसे पहली चीज वहां पर मटेरियल के कॉस्ट क्या चल रहे हैं, आपने डिजाइन कौन सी सिलेक्ट की है और आपकी खिड़की कितनी बड़ी है, इन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके ग्रिल का कॉस्ट कितना होगा। तो यहाँ पर जनरली जो ग्रिल बनाई जाती है तो उसके लिए वेल्डर को दो तरीके से काम दिया जाता है। पहला तरीका होता है जिसमें कि आप वेल्डर को होलसेल काम देते हो, यानी कि मटेरियल और लेबर कॉस्ट दोनों ही चीजें उसमें ऐड की जाती है। और दूसरा टाइप होता है जहां पर आप लेबर रेट पे काम देते हो, यानी कि वेल्डर को आप मटेरियल ला के देते हो और वेल्डर आपको ग्रिल बना के देता है, तो वहां पर वेल्डर सिर्फ आपसे लेबर चार्ज लेता है। तो ग्रिल का कॉस्ट निकालने के लिए सबसे पहली चीज आ जाती है जो कि है मटेरियल कॉस्ट। तो यहाँ पर मटेरियल के रेट चल रहे हैं पैंसठ रुपए से लेकर सत्तर रुपए किलो के हिसाब से। और वहीं पर ग्रिल बनाने का जो लेबर रेट होता है वो होता है पंद्रह रुपए से लेकर बीस रुपए पर केजी के हिसाब से। और अगर आप वेल्डर को डायरेक्टली विद मटेरियल काम देते हो तो वेल्डर आपसे मटेरियल चार्ज और लेबर चार्ज ये दोनों को ऐड करके लगभग आपको अस्सी से लेके पचासी रुपए प्रति किलो के हिसाब से कॉस्ट आपको देता है। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो हमारी जो विंडो ग्रिल है उसका साइज हम मान के चलेंगे चार बाय चार है और उसका वजन जो है वो तीस किलो तक है। तो यहाँ पर हमें सिर्फ उसके वजन को रेट से मल्टीप्लाई करना है। तो हमारे ग्रिल का वजन है तीस किलो और हमने रेट अज्यूम किया है जो कि है पचासी रुपए। तो तीस मल्टीप्लाई पचासी इज इक्वल टू आ जाता है दो हजार पांच सौ पचास रुपए। यानी कि अगर हम चार बाय चार की ग्रिल बनाने के लिए जाते हैं तो हमें यहाँ पर दो हजार पांच सौ पचास रुपए तक खर्च आ सकता है। अब इसके बाद ये जानते हैं कि अगर आप चार फीट बाय पांच फीट की लोहे की ग्रिल बनवाना चाहते हो तो आपको कितना खर्च आ सकता है। तो चार बाय पांच की जो ग्रिल होती है उसका जो वजन है वो लगभग सैंतीस किलो तक हो सकता है। और जैसा कि हमने देखा एक विंडो बनाने का जो कॉस्ट है वो पचासी रुपए पर किलो के हिसाब से हमें लगता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सैंतीस kilo multiply eighty five is equal to आ जाता है तीन हजार एक सौ पैंतालीस रुपए। यानी कि अगर आप चार बाय पांच की लोहे की ग्रिल बनवाना चाहते हो तो आपको लगभग तीन हजार एक सौ पैंतालीस रुपए तक खर्च आ सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं थोड़ी बड़ी विंडो की, जिसका की साइज है पांच फीट बाय पांच फीट। तो इस विंडो का वजन लगभग अड़तालीस किलो तक हो सकता है और अगर हम इसे 85 के रेट से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है चार हजार अस्सी रुपए। यानी कि अगर आपकी पांच बाय पांच की लोहे की विंडो है तो उसे बनवाने के लिए आपको चार हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये जो रेट हमने यहाँ पर निकाला है ये कम या फिर ज्यादा हो सकता है। पहली चीज ये डिपेंड होता है कि आपकी जो विंडो की डिजाइन है वो किस हिसाब से है, आपने कौन से टाइप के बार का इस्तेमाल किया है। अगर आप ब्राइट बार का इस्तेमाल करते हो तो इससे आपका खर्च और भी बढ़ जाता है। अगर आप राउंड बार का इस्तेमाल करते हो या फिर स्क्वायर बार का इस्तेमाल करते हो तो आपके विंडो का वजन जो है वो कम या फिर ज्यादा हो सकता है। तो विंडो का वजन जब कम या फिर ज्यादा हो जाता है तो कॉस्ट में भी डिफरेंस आ जाता है। उसके बाद आपकी विंडो की जो डिजाइन है अगर वो ज्यादा आप हेवी कर लेते हो तो विंडो का वजन बढ़ जाता है, तो इससे कॉस्ट और भी बढ़ सकता है। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि अगर आप बार का साइज कम लेते हो, एग्जाम्पल के लिए दस एम एम, तो window grill का वजन जो है वो कम हो जाएगा और वहीं पर अगर आप बारह एम एम का इस्तेमाल करोगे तो विंडो का वजन बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर वेल्डर जो चार्ज आपसे लेते हैं उसमें भी बहुत सारी चीजें एडेड होती है, जैसे कि प्राइमर देना और वेल्डिंग के रॉड जो है वो आपके वेल्डर के तरफ ही होते हैं, तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अब यहाँ पर हमने ये जो कॉस्ट निकाला है ये सिर्फ एक विंडो का है, आपको आपके घर के अंदर बाकी विंडो का भी कॉस्ट इसमें जोड़ना पड़ेगा, तब जाकर आपको ये पता चलेगा कि आपको पूरे घर के लिए ग्रिल बनवाने के लिए कितना खर्च आ सकता है। तो दोस्तों आपके एरिया में window grill बनवाने के लिए कितना चार्ज लिया जाता है इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।